हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल vishalgautam783 पर। आज मैं आपके लिए भारतीय संविधान के एक मोस्ट इम्पोर्टेंट सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं और ये जो सीरीज है वो 5000 प्रश्नों की रहने वाली है और हर पार्ट में मैं आपको 100 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगा। अगर आप ये सभी पार्ट अच्छे से देख लेते हो और आप सभी को पता है कि अगर आप ये 5000 क्वेश्चन पढ़ लेते हो तो इससे बाहर क्या ही बचेगा भारतीय संविधान में। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और इस वीडियो में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर और, और शुरू करते हैं आज के अपने पहले पार्ट के प्रश्नों को। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, बयालीसवां संविधान संशोधन। तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो है वो इसके तहत मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। ये संशोधन कब हुआ था? 1976 में। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को हमारे संविधान में जोड़ा गया था। और ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन है इसे हम लघु संविधान भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम किसने दिया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, स्वराज पार्टी। और ये कब दिया था? 1934 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, नीलम संजीव रेड्डी। ये लगभग 64 वर्ष के उम्र में राष्ट्रपति बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, 550। तो लोकसभा में जो अधिकतम सदस्यों की संख्या है वो 550 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का जनक किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर जी। तो संविधान का जनक जो है वो डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर जी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, 250।
50। तो राज्यसभा के जो अधिकतम सदस्य हैं वो 250 हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी भाग 3 में और अनुच्छेद 12 से लेके 35 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 1951 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हिंदी भाषा को आधिकारिक रूप से कब संविधान में जोड़ा गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास। तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत में हिंदी भाषा को आधिकारिक रूप से संविधान में जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित हुआ? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 31 अगस्त 1956 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे ये किससे संबंधित था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए द्विशासन प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने अनुच्छेद हैं? तो मूल संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद जो 22 भागों में विभाजित थे और इसमें केवल 8 अनुसूचियां थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B doctor S Radhakrishnan. तो राज्यसभा के जो प्रथम सभापति थे वो थे doctor S Radhakrishnan. Next question है, किस अनुच्छेद के तहत राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की क्षमता होगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 16। तो अनुच्छेद 16 के तहत राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की क्षमता होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Ganesh Vasudev Mavalankar. Next question है, स्वतंत्रता के बाद संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A doctor Rajendra Prasad. तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं वो स्वतंत्रता के बाद संविधान के प्रथम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करने के लिए कौन सी रिट लगाई जाती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए बंदी प्रत्यक्षीकरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चुनाव आयोग का गठन कब हुआ था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 25 जनवरी 1950। तो 25 जनवरी 1950 को जो है वो भारतीय चुनाव आयोग का गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी महान्यायवादी। तो भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है वो होता है महान्यायवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बार कब विधानसभा इलेक्शन में नोटा बटन का प्रयोग कब हुआ था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 2013 में। तो प्रथम बार 2013 में विधानसभा इलेक्शन में नोटा बटन का प्रयोग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेटिया प्रलेख किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 32। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा और लोकसभा की बैठक बुलाने और स्थगित करने का अधिकार किसको है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति को। तो राष्ट्रपति को जो है वो राज्यसभा और लोकसभा की बैठक बुलाने और स्थगित करने का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में उपबंध किस अनुच्छेद में है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 263। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा किस वर्ष से किस वर्ष तक के बच्चों के लिए है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 6 से 14 वर्ष। तो निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा जो है वो 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायत चुनाव लड़ने की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 21 वर्ष। तो पंचायत चुनाव लड़ने की जो न्यूनतम उम्र है वो 21 वर्ष होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदन द्वारा पारित बिल किसके पास भेजा जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोट देने के लिए उम्र को 21 से 18 साल कब किया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 1989 ईस्वी में। और किस संविधान संशोधन के तहत? तो 61वां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र और गुजरात कब बना था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 1 मई 1960।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 368। तो संविधान संशोधन जो होता है वो अनुच्छेद 368 के अंतर्गत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत क्षमादान की शक्ति प्राप्त है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 72। तो राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 72 के तहत क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% आरक्षण कोटा लागू करने वाला पहला राज्य बन गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए गुजरात। तो गुजरात जो राज्य है वो आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों यानी ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण कोटा लागू करने वाला पहला राज्य बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 76 किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए भारत का महान्यायवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए हरीश चंद्र मुखर्जी। तो हरीश चंद्र मुखर्जी जो हैं वो संविधान सभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 112। तो अनुच्छेद 112 में जो है वो वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल कितना हो सकता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 6 महीने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक समय के लिए मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी पवन कुमार चामलिंग और ये सिक्किम राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं 24 वर्षों तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीन पटनायक कितनी बार उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 5 बार और ये कब से बने हैं? 2000 से लेकर अब तक मुख्यमंत्री हैं उड़ीसा राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार किस संविधान संशोधन के तहत हटाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 44वां संविधान संशोधन। तो संपत्ति का अधिकार जो है वो 44वां संविधान संशोधन के तहत हटाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दो बार कार्यवाहक पीएम के रूप में किसने कार्य किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी गुलजारी लाल नंदा। तो भारत में दो बार कार्यवाहक पीएम के रूप में गुलजारी लाल नंदा ने किया है और ये उन्नीस सौ चौंसठ और उन्नीस सौ छियासठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि के समक्ष सम, समता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी ब्रिटेन। तो विधि के समक्ष क्षमता का प्रावधान जो है वो ब्रिटेन देश से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 161 के तहत क्षमादान का अधिकार किसके पास होता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी राज्यपाल के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 किस तारीख को पेश किया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 5 अगस्त 2019। तो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक जो है वो 5 अगस्त 2019 को पेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान निर्माण के समय अर्थात 1950 ईस्वी में कितने मौलिक अधिकार थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 7। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीएजी का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 6 वर्ष या कह सकते हैं पैंसठ वर्ष की आयु तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकसठवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया इकसठवें संविधान संशोधन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा को किस संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संघ में शामिल किया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी छप्पनवें संविधान संशोधन। तो गोवा को छप्पनवें संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संघ में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है छः वर्ष या कह सकते हैं पैंसठ वर्ष की आयु तक मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी को किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में शामिल किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 द्वारा। तो जीएसटी को जो है वो एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 द्वारा संविधान में शामिल किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का संक्षिप्त वर्णन कहाँ मिलता है? तो ये मिलता है प्रस्तावना में, जिसे हम प्रीएम्बल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में जर्मनी से क्या शामिल किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, आपातकालीन प्रावधान। तो भारतीय संविधान में जर्मनी से आपातकालीन प्रावधान शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघात्मक व्यवस्था का प्रावधान किस देश से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B, Canada. Next question है, प्रांतीय स्वायत्तता किस अधिनियम से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, भारत सरकार अधिनियम 1935। तो प्रांतीय स्वायत्तता ये भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चुनावों में first past the post system किस देश से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, इंग्लैंड। तो भारतीय चुनावों में first past the post system ये इंग्लैंड देश से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त आयोग के बारे में किस अनुच्छेद में चर्चा किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 280 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीने के अधिकार से संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, अनुच्छेद 21। तो संविधान का जो अनुच्छेद 21 है वो जीने के अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामगारों के लिए निर्वाह मजदूरी के बारे में संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 43। तो कामगारों के लिए निर्वाह मजदूरी के बारे में संविधान के अनुच्छेद 43 में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में प्रावधान दिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है अनुच्छेद 36 से 51 तक। तो संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में प्रावधान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, 9 दिसंबर 1946 को। तो संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विधेयक को मनी बिल कौन घोषित करता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस देश से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, आयरलैंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन द्वारा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष व अखंडता शब्द जोड़ा गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2015 में किस संविधान संशोधन के तहत भारत व बांग्लादेश के बीच जमीन की अदला बदली हुई थी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, सौवें संविधान संशोधन अधिनियम। तो 2015 में सौवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत भारत व बांग्लादेश के बीच जमीन की अदला बदली हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में 12 सदस्यों के मनोनीत करने का प्रावधान किस देश से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, आयरलैंड। तो राज्यसभा में 12 सदस्य देशों के मनोनीत करने का प्रावधान ये आयरलैंड देश से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा संविधान कब पूर्ण रूप से लागू हुआ? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, 26 जनवरी 1950। तो हमारा जो संविधान है वो 26 जनवरी 1950 से पूर्ण रूप से लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ की राजभा-, राजभाषा हिंदी किस अनुच्छेद में वर्णित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, अनुच्छेद 343। तो संघ की राजभाषा हिंदी जो है वो अनुच्छेद 343 में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार के संविधान संशोधन के तहत विधिक अधिकार बताया गया। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, 44वें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने भाग थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, 22। तो भारतीय संविधान में मूल रूप से 22 भाग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्किम को राज्य का दर्जा किस संशोधन के तहत मिला? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1975 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत लगाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद इकसठ। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग ये अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए विधिक अधिकार, और ये 300 का के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 543। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का गठन किसके आधार पर हुआ था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव पर 1946 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद इक्यावन का। तो मौलिक कर्तव्य जो हैं वो अनुच्छेद इक्यावन का में वर्णित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 14 से 18 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा बुलाई जा सकती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 108। तो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक ये अनुच्छेद 108 के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा बुलाई जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनी बिल किस अनुच्छेद से संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 110 का क्लॉज 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काशीराम द्वारा किस पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में की गई थी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Bahujan Samaj party. तो काशीराम द्वारा बहुजन समाज पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 370 का ड्राफ्ट किसने तैयार किया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B N Gopalaswami Ayyangar. Next question है, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 ए किसके तहत जोड़ा गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत। तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 ए ये छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत जोड़ा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगण मन को राष्ट्रगान के रूप में कब स्वीकृत किया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 24 जनवरी 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों में आपातकाल किसके द्वारा लगाया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति द्वारा, और यह अनुच्छेद 356 के अंतर्गत यह बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद 17 में किसका प्रावधान है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अस्पृश्यता का अंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 371 ए के तहत किस राज्य को विशेष अधिकार दिया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी नागालैंड। तो अनुच्छेद 371 ए के तहत नागालैंड राज्य को विशेष अधिकार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति के अधिकार को कब मौलिक अधिकार से हटा दिया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत। तो संपत्ति के अधिकार को चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत मौलिक अधिकार से हटा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976। तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 को मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली को किस संविधान संशोधन के द्वारा एनसीआर का दर्जा दिया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1991 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के द्वारा हिंदी को आधिकारिक राजभाषा का दर्जा दिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 343 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानता का मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी संयुक्त राज्य अमेरिका। तो समानता का जो मौलिक अधिकार है वो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी किया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 123 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मंत्रियों की संख्या कुल सदस्यों के 15% निर्धारित की गई? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए इक्यानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद बहत्तर किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के क्षमादान। तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद बहत्तर है ये राष्ट्रपति के क्षमादान से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C, Lok Sabha. Next question है, छठवीं अनुसूची में कौन सा राज्य शामिल है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, असम, मेघालय, त्रिपुरा व मिजोरम। तो छठवीं अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा व मिजोरम राज्य शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, लोकसभा में। तो बजट जो है वो लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा इनमें से किस सूची में शामिल है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, समवर्ती सूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवगठित लोकसभा के पहले सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो नवगठित लोकसभा के पहले सत्र की अध्यक्षता प्रोटेम स्पीकर करता है। तो हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, विधि के शासन का प्रावधान किस देश से लिया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, इंग्लैंड। तो विधि के जो शासन का प्रावधान है वो इंग्लैंड देश से लिया गया है। अब आपके लिए एक छोटा सा टेस्ट है और आपको इस टेस्ट में बताना है कि भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।